Hello and welcome to Telly FLIX और मैं हूँ रुचि राय। जी हाँ, हाजिर हूँ बिग बॉस के घर की खबर लेकर। <laughs> कल का एपिसोड देख के कैसा लगा फ्रेंड्स, कैसा लगा बताइए ज़रा। जब मीडिया के सवाल थे और सामने बैठने उनको लेने के लिए, तीखे सवालों को लेने के लिए कौन था? राहुल। जी हाँ, राहुल कृष्णा वैद्य। आपको नहीं लग रहा था कि राहुल कृष्णा वैद्य को ही जानकर टारगेट किया जा रहा था? जो सबसे ज़्यादा तीखे सवाल पूछे गए थे ना, वो सिर्फ राहुल वैद्य से पूछे गए थे। हालाँकि बगल में वो ज़रूर बैठी थी उनकी पार्टनर रुबीना, लेकिन मुझे नहीं, जो सवाल आ रहे थे, जो तीखे सवाल आ रहे थे, वो टर्न होके बाउंस बैक होके राहुल की तरफ घूम जा रहे थे, लेकिन रुबीना से कोई तीखे सवाल नहीं किए गए। क्यों नहीं किए गए ये भाई मेरे समझ से बाहर है, मुझे नहीं समझ में आ रहा। आपको समझ आ रहा हो तो प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में जाके अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर करें। खैर जो भी हो, आ, मीडिया जितने तीखे सवाल राहुल कृष्णा वैद्य से पूछ रही थी, उतने ही तीखे और सही सरल भाषा में उनका जवाब दे रहे थे राहुल। हाँ, राहुल ने हर एक सवाल का जवाब बहुत ही अच्छे तरीके से दिया। हालाँकि क्यों ना हो, जब आप एक बंदे से एक ही सवाल पांच तरीके से पूछे जाएं, पांच तरीके से घुमा घुमा के एक ही सवाल पूछ रहे हैं, और वो भी वही सवाल आप बगल में बैठी रुबीना से कोई सवाल नहीं कर रहा है, जिसके जबकि वो काम रुबीना भी कर चुकी हैं, बाकी घर के सदस्य भी कर चुके हैं, लेकिन आप टारगेट बना कर आए राहुल वैद्य को, तो कोई भी झुंझला जाएगा भाई, कोई भी, किसी को भी गुस्सा आएगा। लेकिन राहुल ने बहुत ही समझदारी से सारे सवालों का जवाब दिया। चलिए, ये तो रही कल के सवालों और जवाबों की बात। अब बात करते हैं क्या नई खबर है बिग बॉस के घर के अंदर। बिग बॉस का घर ना, आ, मैं आपको बताती हूँ, एक ऐसा अड्डा बन गया है, एक मैं कहूँ तो गेस्ट हाउस बन गया है। जी हाँ, मतलब आइए यहाँ पे हॉलीडे स्पेंड कीजिए, मज़े लीजिए और वापस जाइए। क्यों कह रही हूँ ऐसा सब कुछ? क्योंकि बिग बॉस का पहले बिग बॉस का घर सिर्फ दो टाइम खुलता था। कब खुलता था? पहले जब सदस्य घर के अंदर जाते थे, फर्स्ट टाइम जब शो की शुरुआत होती थी, और लास्ट में खुलता था जब वापसी होती थी लास्ट कंटेस्टेंट की, जो विनर के तौर पे बाहर आते थे, मतलब रनर अप और विनर। ये दो जो लास्ट दरवाजा खुलता था। बीच बीच में दरवाजा सिर्फ एग्जिट के टाइम खुला है जब इविक्शन होते थे, इसके अलावा कभी दरवाजा नहीं खुला। लेकिन अब की बार का जो दरवाजा है ना, अली बाबा चालीस चोर की तरह हो गया है। जब भी मतलब इसको पासवर्ड मालूम है, आप अपना पासवर्ड बोलिए, क्रैक कीजिए और दरवाजा खोलिए, जाइए और वापस वापस भी आइए। ऐसा नहीं कि सिर्फ जाइए, वापस भी आइए। <laughs> अब की बार यही हो रहा है बिग बॉस के घर के अंदर। बिग बॉस के अकॉर्डिंग, शो के अकॉर्डिंग, मेकर्स के अकॉर्डिंग अब सिर्फ पाँच तीन हफ्ते रह गए। अब मुझे बताइए, तीन हफ्तों के अंदर जो मैं आपको खबर देने जा रही हूँ उसे सुनकर आपको हैरानी होगी, खुशी भी होगी लेकिन हैरानी भी होगी। हैरानी ये है कि सात नई एंट्रीज होने वाली हैं बॉस। जी हाँ, सात नए लोग घर के अंदर आने वाले हैं। मतलब तीन हफ्ते में ऐसा क्या होगा जो सात नए लोग आएंगे अपना कमाल दिखाएँगे और बाकी जो घर में हैं वो तो मौजूद रहेंगे, मतलब उनमें से कोई नया निकलेगा नहीं, उसके अंदर से कोई जाने वाला नहीं है। तो ये वही हो गया है, गेस्ट हाउस है, आप आइए, मज़े लीजिए, चिल कीजिए और फिर बाहर जाके जो बाहर से आए हैं वो बाहर की खबर अंदर दीजिए और जो अंदर है बाहर जाके फिर देखिए कि कौन घर के अंदर कमज़ोर है, सबसे ज़्यादा वोट दीजिए। ये सब हाल हो गया बिग बॉस के घर का इस बार। खैर, कौन है वो सात लोग? जी हाँ, सात नई एंट्रीज होने वाली हैं। हालाँकि वो जो एंट्रीज होंगी वो सिर्फ एक हफ्ते के लिए होंगी, अभी तक जो TELLY FLIX के पास खबर है। लेकिन वो किस किस की एंट्री होने वाली है? वो एंट्रीज होने वाली है बतौर एज ए कनेक्शन। जी हाँ, जो घर के अंदर मौजूद सदस्य हैं उनके कनेक्शन के तौर पे, उनको बूस्टअप करने के तौर पे, उनको एनर्जेटिक करने के तौर पे सात नई एंट्रीज होंगी। तो आने वाला है, आने वाली है जैस्मिन भसीन। जी हाँ, <laughs> अली का प्यार, अली का प्यार और राहुल की दोस्त जो है जैस्मिन भसीन, वो घर के अंदर वापसी आ रही, उनकी वापसी हो रही है। हालाँकि एक ही हफ्ते के लिए हो रही है, लेकिन जैस्मिन जो है घर के अंदर वापस आ रही हैं एज अली का कनेक्शन बनके। जैस्मिन को लग रहा है, मेकर्स को लग रहा है, बिग बॉस के फैंस जो हैं, जो अली के फैंस, उनको लग रहा है कि काफ़ी टाउन से जब से वीकेंड का वार हुआ था और एक गोली की क्लास लगी थी, सलमान खान ने क्लास लगाई थी, तब से अली ना बहुत डाउन चल रहे हैं, कुछ करने में डर रहे हैं, हिचकिचा रहे हैं, उनके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है। वो राहुल का सपोर्ट कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन जिस हिसाब से जितने एनर्जेटिक होके वो गेम खेलते थे, जिनकी प्लानिंग के साथ जितने खेलते थे, वो अभी अली के साथ नहीं दिख रहा है। शायद इसी चीज़ को मेकर्स ने ध्यान में रखते हुए घर वालों को कनेक्ट करने के लिए, बूस्टअप करने के लिए बाहर से जो उनके रिलेटिव आ रहे हैं या जो उनके दोस्त आ रहे हैं, वो ऐसे लोगों को रखा गया है जिनका उनके साथ स्ट्रॉन्ग कनेक्शन हो। और जैस्मिन अली का कितना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है ये हम जैस्मिन के इविक्शन में देख चुके हैं। दोनों का जब इविक्शन होता, मुझे लगता है शायद ही ऐसा कोई बंदा होगा जिसकी आंखों में आंसू नहीं आया होगा दोनों को अलग होते हुए देखकर। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए जैस्मिन जो है वो एंटर करने वाली है अली को उनका कनेक्शन बनके। और कौन आने वाला है? और आने वाली है जिसका नाम ज़्यादातर बिग बॉस के घर के अंदर सुनाई देता है, वो है दिशा परमार। जी हाँ, <laughs> राहुल का कनेक्शन बन के आ रही है दिशा परमार। हर बार हमने कभी राहुल के मुंह से सुना है, कभी इवन विकास गुप्ता के नाम से सुना है। घर वालों के बीच मतलब बात हमेशा जिक्र का एक मुद्दा रही है, बात होती रही है दिशा परमार की। तो Disha Parmar finally Bigg Boss के घर के अंदर आपको हमें देखने को मिलेंगी एक हफ्ते के लिए। और कौन आने वाला है? आने वाली है शेफाली बग्गा। शेफाली बग्गा कनेक्शन बनकर आ रही हैं विकास गुप्ता की। जी हाँ, सोचिए, जो विकास गुप्ता हमेशा कनेक्शन बन के लिए बिग बॉस के घर के अंदर जाते रहते हैं, सबको सपोर्ट करते रहते हैं, उस मास्टरमाइंड को अब सपोर्ट की जरूरत हो गई है और उनको सपोर्ट करने के लिए आ रही है शेफाली बग्गा। अच्छा, वैसे अच्छी एंट्री किसकी है? चौथी एंट्री है मनु पंजाबी की। जी हाँ, मनु पंजाबी घर के अंदर आने वाले हैं। किसे सपोर्ट करने के लिए? एजाज खान को सपोर्ट करने के लिए। लेकिन अब आप सोचेंगे एजाज खान तो घर के बाहर है, उनके प्रॉक्सी बनकर देवोलीना खेल रही हैं। जो भी है, अगर तब तक एंट्री नहीं हो पाती, री एंट्री नहीं हो पाती है एजाज खान की, तो मनु पंजाबी प्रॉक्सी एज मतलब देवोलीना को सपोर्ट करेंगे। और अगर इस इस बीच में एजाज खान की एंट्री हो जाती है तो भाई सिंपल सी बात है, जिसके लिए आया उसी को सपोर्ट करेगा, यानी एजाज खान को ही डायरेक्टली सपोर्ट करेगा। इन शॉर्ट ये कि मनु पंजाबी आ रहे हैं एजाज खान को सपोर्ट करने के लिए। अभिनव शुक्ला को सपोर्ट करने के लिए आ रही हैं। कौन आ रहे हैं अभिनव शुक्ला को सपोर्ट करने के लिए? अरे भाई वही आ रहे हैं जो बिग बॉस अभी खेल कर गए हैं और जिनकी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी अभिनव शुक्ला के साथ, यानी राहुल महाजन। जी हाँ, राहुल महाजन आ रहे हैं अभिनव शुक्ला को सपोर्ट करने के लिए। अर्शी खान को सपोर्ट करने के लिए उनके भाई आ रहे हैं। वैसे हम अर्शी खान के भाई का पहले भी जो इंटरटेनिंग अंदाज है वो देख चुके हैं, जब बीच में उनके भाई आए थे घर के अंदर, तो घर के सिर्फ अर्शी से ही नहीं मिले, हालाँकि मुलाकात उनकी अर्शी से हुई थी, लेकिन उन्होंने बातचीत सबसे की थी जितने भी घर वाले हैं। तो शायद इस चीज़ को ध्यान में रख के मेकर्स को ये बात उनकी पसंद आई और उन्होंने अर्शी खान के भाई को चुना। और कौन आने वाले हैं? और वही आने वाले हैं जिसका नाम हम लोग बिग बॉस के अंदर दिन रात सुनते रहते हैं, जिसके नाम पे ड्रामे होते रहते हैं, जिसके नाम पे अर्शी और राखी के बीच में लड़ाई भी हो चुकी है, जिसकी दीवानी बन चुकी है, जिसके आने से पहले ही दीवानी बन चुकी है अर्शी खान। कौन? यानी राखी सावंत के हस्बैंड। यस, राखी सावंत के हस्बैंड रितेश बिग बॉस के घर के अंदर आने वाले हैं। दोस्तों ये सबसे बड़ी खबर है, क्योंकि अभी तक राखी सावंत के हस्बैंड यानी रितेश को किसी ने नहीं देखा। जी हाँ, किसी ने भी नहीं देखा है, मीडिया ने इवन नहीं देखा है। जो मीडिया अपना कैमरा लेके हर जगह पहुँच जाता है, जिसकी नज़र हर किसी पर होती है, उसकी नज़र से अब तक बचे हैं रितेश। या राखी सावंत अपनी शादी को लेके, जबकि वो खुद कितनी बार इस बात का खुलासा करती आई हैं कि शादी से लेकर अब तक कोई जानता ही नहीं, सिर्फ सबने नाम सुना है रितेश रितेश रितेश। और अब तो हम बिग बॉस के अंदर हमेशा ही सुनते रहते हैं रितेश रितेश राखी के मुँह से। तो लेकिन अब after after very long time, क्योंकि वेरी लॉन्ग टाइम इसलिए क्योंकि राखी सावंत की शादी को भी काफ़ी टाइम हो गया है, तब से लेकर आ, अभी बिग बॉस के घर में आने से पहले तक रितेश का सब लोग नाम सुन रहे थे, अब होंगे उनके दर्शन। तो भाई उम्मीद करते हैं कि आपका जितना दर्शन हो आपके नाम की तरफ बड़ा हो। प्लीज़ ऐसा मत करना कि नाम बड़े और दर्शन छोटे, क्योंकि राखी अपना गेम बहुत अच्छे से खेल रही हैं, वो इंटरटेनर नंबर वन है। वो चाहे आपका रितेश भाई आपका नाम लेके खेलें या अभिनव शुक्ला और रुबीना के बीच में <laughs> दीवार बन के खेलें, कुछ भी खेलें, वो एंटरटेन कर रही हैं। तो उम्मीद करते हैं कि रितेश जब घर के अंदर आएँगे तो प्लीज़ वो वाकई इमोशनली और सपोर्ट करेंगे राखी को, ताकि राखी अपना गेम और अच्छे तरीके से खेले, ताकि उसका रिजल्ट क्या होगा कि आपको हमारा अच्छा एंटरटेनमेंट होगा। तो होपफुली रितेश के आने से राखी का गेम और अच्छा हो जाएगा। ये तो थी बिग बॉस के घर की लेटेस्ट खबर। इस बार आपको कोई हमें इविक्शन देखने को नहीं मिला। तो रीज़न इन सुनने में आया है कि सलमान खान और बिग बॉस के बीच में लड़ाई हो गई है। जी हाँ, उस लड़ाई के बारे में भी हम आपको जल्द ही बताएँगे क्या है वो लड़ाई, कैसी है लड़ाई। लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और क्या करना है, और करना है इस चैनल को सब्सक्राइब। जी हाँ, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कर चुके हैं तो कुछ नहीं भाई, अपने फ्रेंड्स को करवाइए, अपने फैमिली में करवाइए, करवाइए सब्सक्रिप्शन। जी हाँ, और अपने हमारे comment बॉक्स में प्लीज़ अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपके जो व्यूज़ होते हैं वो हमें एनर्जी का काम करते हैं हमारे लिए। तब तक अपना ख्याल रखिए और बाय बाय।